नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel SM STUDY GURU पर। Railway NTPC 4 March 1st shift का एग्जाम समाप्त हो चुका है और 5th phase के एग्जाम आज से स्टार्ट हो चुके हैं। तो जानेंगे क्या पैटर्न में चेंजेस देखने को मिले और सभी प्रश्न एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ आपको मैक्सिमम क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन और भी एक्सपेक्टेड बन सकते हैं उनको भी हम सॉल्व करवाएंगे। तो जुड़े रहिएगा, आप आखिरी तक देखिएगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। पहला प्रश्न आज देखने को मिला है, फर्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला है कि डूरंड रेखा किसके बीच में है? तो किन दो देशों के बीच में डूरंड रेखा है? तो डूरंड रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में है। अगर इसकी लंबाई की बात की जाए तो 2670 किलोमीटर इसकी लंबाई है। अगर नेक्स्ट शिफ्ट में ये दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि मैकमोहन रेखा किन के बीच में है, तो भारत और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा है, जबकि रेडक्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में है। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन आया था, इससे रिलेटेड ये दो क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हो सकते हैं जो कि आने वाले शिफ्ट में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, पूछा गया था कि जीबी और टीबी में संबंध बताना था। तो ऐसे क्वेश्चन कई बार हम सॉल्व करवा चुके हैं और कई क्वेश्चन जो है रिपीटेड मिल रहे हैं। अगर आप सभी शिफ्ट को देख के जाते हैं, एक बार प्लेलिस्ट में जाइए, जितने भी आज तक के शिफ्ट हुए हैं सभी शिफ्ट को हल करवाया गया है। आप एक बार वहां से अगर पढ़ लेते हैं तो 50% क्वेश्चन आपके जो है सीधे सीधे वहीं से आने वाले हैं। तो इसका संबंध पूछा गया था, तो 1024 जीबी में होता है एक टीबी यानी टेराबाइट। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि एक जीबी में कितने एमबी होते हैं तो 1024 हो जाएगा। जीबी का फुल फॉर्म होता है गीगाबाइट और एमबी का होता है मेगाबाइट। नेक्स्ट यहाँ पे अगर पूछा जाए कि एक एमबी में कितने केबी होते हैं तो 1024 हो जाएंगे। तो इस प्रकार ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, यहाँ पे पूछा गया था कि स्वतंत्र भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष पूछा गया था, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट अगर ये दो क्वेश्चन पूछे जाएं आने वाले शिफ्ट में, क्योंकि इन्हीं से रिलेटेड हैं तो ये जरूर पूछे जाएंगे। क्वेश्चन अगर आ जाए कि स्वतंत्र भारत के अस्थायी सदस्य कौन थे, तो प्रथम थे और अस्थायी सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। ये प्रथम बैठक में हुई थी और प्रथम बैठक में कब हुई थी तो 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक हुई थी, जिसमें अस्थायी सदस्य के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अगर पूछा जाए कि भारतीय संविधान का पिता किसको कहा जाता है, तो ये हो जाएगा बी आर अंबेडकर। जो लगातार जुड़े हुए हैं उनको पता है कि जो भी क्वेश्चन 100% सही होते हैं, जो आए हुए होते हैं, उन्हीं क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला है कि भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी, तो ये हुई थी 3 दिसंबर 1984 को। अगर पूछा जाए इसमें कौन से गैस का रिसाव हुआ तो मेथा-, मेथाइल आइसोसाइनेट, मेथाइल आइसोसाइनेट। अगर प्लांट का नाम पूछा जाए तो Union Carbide India Limited plant का नाम था और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, जिसमें मेथाइल आइसोसाइनेट नामक गैस जो है उसका रिसाव हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि पौधे में जो ऑक्सिन हार्मोन होता है उसका क्या यूज है, तो ऑप्शन में दिया गया था ये तीन यूज हम बता देते हैं आपको कि पत्तियों का विगलन रोकता है, नेक्स्ट फसलों को गिरने से रोकता है और पौधों में शीर्ष प्रमुखता होना तथा पार्श्वीय कक्षीय कणिकाओं की वृद्धि रुक जाती है। तो ये इसका यूज है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे कैंडिडेट ने बताया है कि करंट अफेयर जो है 2019 और 20 की ही पूछी जा रही है, इस शिफ्ट में भी पूछी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो कहाँ से लिए गए हैं, तो ये क्वेश्चन आया था और इससे जुड़े जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं उनको भी हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे आयरलैंड इसका सही आंसर होगा। अगर पूछा जाए कि मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं तो ये अमेरिका से लिया गया है, भाग तीन में इसका वर्णन है और 12 से 35 अनुच्छेद में वर्णन है मूल अधिकार का। अगर 36 से इक्यावन की बात की जाए तो 36 से इक्यावन आर्टिकल जो हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व से जुड़े हैं और ये भाग चार में है। अगर यहीं पे मौलिक कर्तव्य की बात की जाए तो ये लिया गया है रूस से, यहाँ पे रूस इसका सही आंसर होना चाहिए। अगर यहीं पे पूछा जाए कि किस भाग में है मौलिक कर्तव्य तो चार का में इसका वर्णन है और ये बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के उससे जोड़ा गया था और इक्यावन का इक्यावन का में इसका वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि अटल बिहारी वाजपेयी पेंशन योजना के बारे में क्वेश्चन था, तो इसके बारे में हम जानेंगे कि 18 से 40 के उम्र के जो भी व्यक्ति हैं वो इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। इसमें क्या है कि पेंशन जो है 60 वर्ष के बाद आपको मिलना शुरू हो होएगी। अगर इसकी शुरुआत की बात की जाए तो 9 मई 2015 को इसकी शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है, क्वेश्चन पूछा गया था कि बिम्स्टेक जो होता है उसके सदस्य नहीं है। ऑप्शन में चार ऑप्शन थे, उसमें से एक नहीं था, तो हम सभी को बता देते हैं। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात की जाए तो इसका हेडक्वार्टर है ढाका में। अगर मेंबर की बात की जाए तो बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड ये इसके सदस्य हैं। अगर इसकी स्थापना की बात की जाए तो 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला है कि यूएनओ के का मुख्यालय, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है तो रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं इस फेज में भी। तो यहाँ पे न्यूयॉर्क इसका मुख्यालय हो जाएगा, 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। अगर इनसे जुड़े और भी मुख्यालय यहाँ पे पूछे जाएं तो भी बता सकते हैं।
जैसे यहाँ पे यूनिसेफ, यूनिसेफ का मुख्यालय पूछा जाए तो न्यूयॉर्क में है, 1946 में स्थापना हुई। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का मुख्यालय भी वाशिंगटन डीसी में है और 1945 में इसकी स्थापना हुई। डब्ल्यूएचओ का मुख्यालय है जिनेवा में, 1948 में इसकी स्थापना हुई है। और डब्ल्यूटीओ इसका भी मुख्यालय जिनेवा में है और 1995 में इसकी स्थापना हुई है। तो इस प्रकार इससे जुड़े जितने भी क्वेश्चन थे उनको भी हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, तो एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, इंडिया और फ्रांस से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। तो जिन कैंडिडेट का इस शिफ्ट में एग्जाम था प्लीज़ कमेंट करके जरूर बता दें, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट देखते हैं तो उनको मैक्सिमम क्वेश्चन की जानकारी हो जाती है और पैटर्न का पता चल जाता है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और कमेंट करके आप सजेशन भी दे सकते हैं, क्या सुधार होना चाहिए, क्या बदलाव आपको देखने को मिल रहे हैं, क्या फ़ायदा हो रहा है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे और हम लगातार आपके साथ जुड़े रहें। अगर यहाँ पे आज के शिफ्ट में बात की जाए जीएस की, तो जीएस में रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिले हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें कि मैथ के, तो मैथ के इन चैप्टर जो टाइम एंड वर्क है, प्रॉफिट लॉस है, परसेंटेज है, एलसीएम एचसीएफ है और सीआईएसआई ट्रिग्नोमेट्री और डीआई, डीआई आज कैलकुलेटिव पूछी गई थी। तो इन चैप्टर को अगर पढ़ के जाते हैं तो आप 25 क्वेश्चन यहाँ से आराम से कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम रीजनिंग की बात करें तो coding decoding, series, missing number, syllogism और ब्लड रिलेशन और स्टेटमेंट कंक्लूजन के क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिले हैं, तो इनको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।